आइए दहाई से गिनती करते हैं। हमें दे रखा है 10, 20, फिर यहाँ पर एक संख्या छूट गई है कोई, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100। हमें पता लगाना है कि कौन सी संख्या छूटी है। तो क्योंकि हमें यहाँ पर दहाई से गिनती करने को कहा जा रहा है, यानी कि 10-10 छोड़कर गिनती करने को कहा जा रहा है, तो यहाँ पर हमारी कौन सी संख्या आनी चाहिए, चलिए देखते हैं। तो अगर हम इसे ऐसे गिनते हैं 10-10 छोड़ के, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, तो यहाँ पर हमारी जो संख्या 30 है ये छूट गई थी। तो अगर हम अपने इन ऑप्शंस को देखें तो 30 है यहाँ पर। चलिए इसकी जांच करते हैं, आगे बढ़ते हैं। 10 फ्रेम कौन सी संख्या दिखाएंगे? तो 10 फ्रेम, बस ये एक अलग तरीका है इस बात को कहने का कि हमारे पास 10 चीज़ों का एक समूह है। अगर आप यहाँ पर एक इस बड़े डब्बे को देखें तो इसमें हमारे पास कुल 10 छोटी-छोटी चीज़ें हैं। तो दरअसल एक 10 फ्रेम ये 10 के बराबर होता है। हमें पता करना है कि यहाँ पर हमें कुछ 10 फ्रेम दे रखे हैं, ये कौन सी संख्या को दिखाते हैं इन ऑप्शंस में से। तो चलिए गिन लेते हैं हमारे पास कितने 10 फ्रेम हैं। तो यहाँ पर एक 10 फ्रेम है 10 के बराबर, तो ये हो जाएगा 10, ये हो जाएगा 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80। तो यहाँ पर हमारे पास है 80। यहाँ मैं 80 पे निशान लगाऊंगी। आगे बढ़ते हैं। फिर हमें यहाँ पर दहाई से गिनती करनी है और पता लगाना है कि कौन सी संख्या छूट गई। तो चलिए गिनते हैं 10 10 छोड़ के। तो यहाँ पर आएगा 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100। यहाँ पर 80 छूट रहा है हमारा। यहाँ पर 80 पे हम निशान लगाएंगे, आगे बढ़ेंगे। हमसे कहा जा रहा है 50 बनाने के लिए 10 के फ्रेम को बॉक्स में खींचें। तो हमारे पास यहाँ पर कुछ 10 के फ्रेम हैं जिसे हम ऐसे खींच सकते हैं और इस बॉक्स में रख सकते हैं। तो हमें कुल 50 बनाना है 10 फ्रेम को इस बॉक्स में रख के। तो अगर मैं एक 10 का फ्रेम इस बॉक्स में रख दूं तो मुझे मिल जाता है 10। मैं अगर एक और बॉक्स रख दूं यहाँ पर 10 फ्रेम का तो मुझे मिल जाएगा 20। यहाँ पर आप चाहे तो इन छोटे-छोटे हरे बिंदुओं को गिन सकते हैं, ये कुल 20 हैं। तो एक 10 फ्रेम दिखाता है 10 को, दो 10 फ्रेम दिखाएंगे 20 को, तीन 10 के फ्रेम दिखाएंगे 30 को, चार 10 के फ्रेम दिखाएंगे 40 को और पांच 10 के फ्रेम दिखाएंगे 50 को। तो हमने यहाँ पर 50 बना लिया है पांच 10 के फ्रेम रख के। चलिए इसकी भी जांच करते हैं और ये भी सही है।